पक्सर सोचते होंगे कि सरकार अगर unlimited पैसा चाप दे तो इस देश की करीबी दूर हो जाएगी सबी अमीर हो जाएंगे और इस देश में करीबी से कोई भूखा नहीं सोएगा अब आपको मैं बता दू कि जिमबांबे देश के कॉर्मेंट ने सेम यही डिसीजन लिया था कि वो अब unlimited पैसा चाप कर अपने सारे कर्जे चुका देंगे और सारा देशी अमीर कर देंगे लेकिन जब उन्होंने ऐसा किया तो आप उस समय की इस तस्वीर को देखिए अब आप ये सोच रहे होगे कि वहाँ पर तो बच्चा बच्चा आमीर हो गया लेकिन आपको शायद ये बात नहीं पता कि ये बच्चा इतने सारे पैसे से सिरफ एक ब्रेड का पैकट खरीदने जा रहा है यानि कि वहाँ पर उसके बाद एक ब्रेड का पैकट ही इतना महंगा हो गया कि वहाँ पर छापे गए पैसे भी किसी काम के ना रहे यानि कि अगर सरकार unlimited पैसा चापती है तो उसका नतीजा होगा देश में महंगाई और तो और उन पैसों की कोई value ही नहीं रहेगी अब दोस्तों आपके मन में भी ये सवाल आ रहा होगा कि आखिर पैसों को सरकार चापती कैसे है तो चलिए आज की इस वीडियो में हम ये बात करते हैं कि सरकार कैसे इतने सारे नोटों को छापती है लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले फैक्तरी में कौटन के बड़े बड़े बंडल्स आते हैं और अब इन कौटन के बड़े बड़े बुलोक्स को अच्छे से मेश कर दिया जाता है प्रॉपर मेश होने के बाद उस कौटन को पहले पेपर और पानी के बहुत बड़े ड्रम्स में फ पेपर बना देता है अब दोस्तों आप देखा होगा कि इंडियन करंसी पर गांधी जी का वाटर मार्क होता है और यही वाटर मार्क करंसी को बनाने में सबसे पहले लगाया जाता है अब एक तरफ मशीन में वाटर मार्क पेपर पर चड़ता है और दूसरी तरफ वही पेप से मदर रोल को तीन रोल में कटिंग कर लिया जाता है जिससे उन्हें आगे का प्रसेस एजी रहे अब दोस्तों आपने देखा होगा कि नोटों पर होलोग्राम लगी होती है जिसे हम तार भी कहते हैं और ये हर नोट में अलग-अलग रंगी होती है और ये होलोग्राम भी वाटर मार्के बाद नोटों के उपर लगा दिया जाता है अब इसके बाद पेपर का वीजूल इंस्पेक्शन होता है जो कि computer के जरीए किया जाता है और ये quality inspector अच्छे से चेक कर लेते हैं कि नोटों पर लगा watermark और hologram ठीक है भी या नहीं अब उसके बाद वो paper का roll इस machine पर लाया जाता है जो कि छोटे छोटे तुकडों में काट देती है अब इस process के बाद इन papers के rolls को printing area में भेज दिया जाता है अब दोस्तों printing area में जब roll पहुँचाया जाता है तब worker उन papers को उठा कर printing machine में डालता रहता है और printing machine एक एक करके paper को आगे भेजती रहती है अब दोस्तों printing section में भी node 3 तरह की printing से होकर गुजरते हैं अब जैसे कि पहले paper offset printing से होकर गुजरते हैं जैसे कि ये देखिए ये machine 50 euro का node चाप रही है और इसमें red और green color use होते हैं और इसलिए machine में भी red और green color workers दुवारा डाले जाते हैं अब इसके बाद quality inspector ये चेक करता है क currency पर लगा color कहीं ज़्यादा dark या ज़्यादा light तो नहीं हो गया और इस process के बाद note जाते हैं silk screen printing में अब जैसे कि इस note पर 2000 लिखा है जो कि एक angle से अलग रंका दिखता है और दूसरे angle से उसका color change हो जाता है तो ये वाली printing silk screen printing में करी जाती है अब finally last type की printing है intelligent printing अब इस printing में note के उपर texture print करे जाते हैं जिससे अगर आप note के उपर हाथ लगाते हो तो आपको पता चलता है कि कुछ लिखा गया है और उस तरह के texture integer printing में लगाए जाते हैं अब printing के बाद note को cutting machine में भेजा जाता है जहां पर note को proper sizes में काट दिया जाता है और फिर वो note packaging के ब अब बड़े बड़े कंटेनस में भेज कर अलग अलग बैंक्स में भेज दिया दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेर केजिए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जोरू केजिए चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में